नवरात्रि से जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल Shraddha MH one को सब्सक्राइब करें। जय माता दी। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में जिसका नाम है नौ दिन नवरात्र के, और मैं हूं मौलिका शर्मा। या देवी सर्वभूतेषु मां कूष्मांडा रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। एक बार फिर से हमारे तमाम दर्शकों को नवरात्र पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। आज माँ का चौथा दिन है, यानी कि माँ कुष्मांडा का। उससे जुड़े तमाम प्रश्न आपके जहन में होंगे और उनके उत्तर आज हम फिर से जानेंगे हमारे इस कार्यक्रम में उपस्थित विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य, वास्तु एक्सपर्ट, नाड़ी वैद्य पंडित सुनील भारद्वाज जी से। शुभारंभ करेंगे अपने इस विशेष कार्यक्रम का, आशीर्वाद लेंगे गुरुदेव का। गुरुदेव बहुत बहुत स्वागत है आपका। जय माता दी।
जय माता दी।
गुरुदेव, माँ कुष्मांडा के विषय में आप हमें बताएं आज विस्तार पूर्वक।
माँ का नाम कुष्मांडा। भाई चारों तरफ अंधकार फैला हुआ है, प्रलय काल के बाद कुछ नहीं है, सृष्टि की रचना ही नहीं हुई। अब माँ ने सोचा कि अपने बालकों को मैं कहाँ खिलाऊंगी, कहाँ होंगे वो। अपनी हल्की सी मंद हंसी से ब्रह्मांड की संरचना कर दी। ये ब्रह्मांड जो है इसकी संरचना करी। शास्त्र ये भी कहते हैं देवी भागवत में कि कुष्मांडा माँ की ही कृपा से, जब कुष्मांडा माँ की हम बात करते हैं तो उनकी कृपा से ही ये जो सूर्यमंडल का प्रकाश हम तक मिलाना, भाई रज और शुक्र, चंद्रमा और सूर्य, इसके बिना उत्पत्ति नहीं। तो सूर्य मंडल के अंदर वास करा माँ ने, यही माँ ऐसी जो सूर्य मंडल के अंदर वास करती है। कुष्मांडा माँ की कृपा से ही हमारे पास जो किरणें आती हैं वो सूर्य की किरणें आती हैं। इनका स्वरूप तो देखो अलग है, स्वरूप हर स्वरूप अलग है। अपनी मंद हंसी से ब्रह्मांड की संरचना करी और सृष्टि का संचालन कर दिया। जो सूर्य नारायण से किरणें लाके दी उसमें भी इनका वास। आज ये हम सृष्टि जो भोग रहे हैं वो कुष्मांडा माँ की कृपा से है। इनका स्वरूप बड़ा बड़ा दर्शनीय स्वरूप है, देखकर मन बड़ा प्रसन्न होता है।
जी।
सिंह पर सवार है, आठ भुजा वाली हैं, दाहिने हाथ के ऊपर वाली भुजा में कमल पुष्प है, उसके नीचे त्रिशूल का बाण है। त्रिशूल बाण, जैसे बाण होता है ना, त्रिशूल होता है, ऐसे बाण लिए हुए हैं। उसके नीचे धनुष है और निचले हाथ में, सीधे हाथ में कमंडल है।
भगवान विष्णु का सुदर्शन चक्र धारण किए हैं, उल्टे हाथ का ऊपर वाला हाथ। क्या संकेत देता है? हमें संकेत देता है कि यहाँ ठाकुर की कृपा है। बाण है, धनुष है, दाहिने हाथ में, दोनों बीच वालों में, और नीचे कमंडल था तो यहाँ, और उसके बाद गदा है दूसरे हाथ में, फिर माला है, जबकि माला तीसरे हाथ में, बाएं हाथ के नीचे वाले तीसरे हाथ में, और निचले हाथ में कलश है। ये अमृत कलश है। ये भक्तों के लिए है, ये उनके लिए है जो माँ की भक्ति के प्यासे हैं, माँ के दुलारे हैं, माँ का चिंतन करते रहते हैं, हर समय अपनी माँ को भजते रहते हैं, हर समय माँ की कृपा उन पर बनी रहती है, इसलिए उनको वो अमृत कलश में से कुछ बूंदें देती है। ये इनका स्वरूप है। सिंह पर सवार, बड़ा सुंदर शोभायमान स्वरूप है माँ कुष्मांडा का। इन्होंने सृष्टि की रचना करी है और सृष्टि का संचालन भी करा है। अलग अलग रूपों में आई हैं, शताक्षी शाकुंभरी बन बन कर आई हैं और भक्तों का कल्याण किया। जो है उसकी रक्षा करी है, जो नहीं है, नहीं है वो ला कर दिया है।
जी, आज के दिन से जुड़ी कोई कथा भी है तो वो भी आप हमें विस्तार पूर्वक बताएं गुरुजी।
देखिए, कहते हैं कि सृष्टि की रचना आदि और अंत यूं तो नहीं है, आकाश का कहीं और छोर नहीं है। जब दैत्यों का बहुत ज़्यादा प्रकोप हो जाता है, दैत्य पूजा पाठ कर्म कुछ करने नहीं देते, तब महामाई का ये स्वरूप उत्पन्न होता है, क्योंकि माँ ही शक्ति है, वो संचालन करती है सृष्टि की। सृष्टि का जो पहला अक्षर है वो माँ से ही प्रारंभ होता है। तब देवता सभी मिलकर, देवी भागवत में लिखा है कि सबसे पहले उस अट्ठारह भुजा वाली माँ के मणिलोक का दर्शन करते हैं या जाते हैं, वहाँ से वो शक्तियाँ प्रदान करते हैं और उससे संरचना होती है। हमारे यहाँ जो गणना की जाती है अलग-अलग युगों की, सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग, अभी हम कलयुग में हैं। ब्रह्मा जी के दिनों के हिसाब से हमारे ये युग बीत जाते हैं और माँ की एक पलक झपकते ये दिन गुजरता है। सोचो,
बिल्कुल।
उस महामाई ने अंधकार को देखने के बाद सभी देवताओं के आग्रह पर इस हमारे लिए रचना करी, पृथ्वी की रचना, सृष्टि की रचना। तो ये रचना माँ तभी करती है और इसका नाम कुष्मांडा। कुष्मांडा एक पात्र को भी कहा जाता है। कुष्मांडा कई रूपों से कहा जाता है, गोल कहा जाता है इसको। इसीलिए आज के दिन माँ को गोल गोल चीज़ें पसंद हैं। कद्दू होता है ना भाई, कद्दू बढ़ता रहता है, कहीं कहीं जगह तो बहुत बड़ा कद्दू होता है, उसका भी आज के दिन माँ को भेंट करना चाहिए, ला के रखना चाहिए घर में, और नवमी के दिन उसका प्रसाद वितरण करना चाहिए। इसलिए माँ की संरचना के बीच में, सृष्टि की संरचना के हिसाब से ये बताया गया है कि इनकी विशेष महिमा उस पर होती है जो इनका नाम का उच्चारण आज के दिन करता है।
जी, इनकी पूजा अर्चना से किस प्रकार के फल व्यक्ति को मिलते हैं ये भी आप हमें बताएं गुरुजी।
माँ कुष्मांडा से आपको सबसे पहले तो अपना जो मणिपूरक केंद्र होता है, हमारा जो बिल्कुल ध्यान अवस्था का केंद्र होता है, इसको मान के चलें आप कि हम अपने शरीर के अंदर जब कोई विकार उत्पन्न करते हैं, जब हम स्वाधिष्ठान से विशुद्धि चक्र के ऊपर तक उठते हैं, तो हमारे पास रोगों के निवारण के लिए कुछ नहीं है। सिर्फ इनकी कृपा से आपको रोग निवारण में सहायता होती है, क्योंकि इनकी दृष्टि सूर्य के अंदर वास करने से हम तक आती है। इनकी कृपा आप पे तभी मिलेगी जब आप सूर्य नारायण को जल देंगे, इन दिनों में जल देंगे, नवरात्रों में जल देंगे और उपासना करेंगे, आराधना करेंगे। बहुत सारे लोग कपाल भाती भस्त्रिका करते रहते हैं ना, तो वो इसी अवस्था से होकर गुजरता है। चौथे दिन आप ऊपर आ जाते हैं, यहाँ कौड़ी के पास आ जाता है आपका ध्यान, और ये ध्यान आपको आपके अपने जीवन काल के लिए बड़ा ज़्यादा उपयुक्त होता है। काया को निरोगी रखता है, काया में होने वाले जहर को दूषित जो जहर होता है उसको हटाता है। ध्यान की अवस्था करते करते इतना आगे आ जाते हैं आप कि महामाई के चिंतन में इस संसार के अंदर जो लालच की तत्व हैं, लालच की चीज़ें हैं, उनको भूलना होता है। ये इनकी विशेष कृपा है। और इनकी पूजा में सबसे सबसे पहले तो ये मानना होता है कि हम जो कर्म कर रहे हैं वो निस्वार्थ कर रहे हैं और दूसरे के हित के लिए कर रहे हैं। अपने हित के लिए तो करता ही है व्यक्ति, दूसरे के हित के लिए भी हो। इनकी कृपा आपको हमेशा आपके परिवार में और अपने लिए कल्याणकारी होती है।
माँ को भोग क्या लगाया जाए गुरुजी, ये भी आप हमें बताएं।
आज के दिन माँ को सबसे ज़्यादा प्रिय चीज़ है मिश्री।
हम्म।
मिश्री के बने पदार्थ। यूँ तो हमारे ठाकुर को भी जैसे माखन मिश्री का भोग लगाया जाता है, इससे पहले माँ ने मक्खन का भोग किया और आज मिश्री का भोग करेंगे। मिश्री का भोग घर में आपके अगर है तो उत्तम, नहीं है तो मिश्री लेके आइए, मिश्री को प्रसाद स्वरूप वितरण करें, नारियल के साथ मिश्री का वितरण।
मिश्री को डालें। आज के दिन आप भोजन में भी मिश्री का इस्तेमाल, चीनी की जगह मिश्री का इस्तेमाल करें और उससे बने पदार्थ माँ को भोग लगाएं। मिश्री शुद्ध कही गई है। मिश्री हमारे शास्त्रों में चीनी से ज़्यादा शुद्ध मिश्री को माना गया है, वो प्योर होती है ज़्यादा, तो उसको आज के दिन भोग लगाना चाहिए माँ को, ताकि उनकी प्रेमा भक्ति आपको मिल सके।
जी, माँ के शुभ रंग के विषय में भी ज़रूर जानेंगे, लेकिन फिलहाल यहाँ पर वक्त हुआ है एक छोटे से अंतराल का। इस खूबसूरत चर्चा के साथ हम पुनः हाजिर होते हैं।
Mom, noodles?
No junk food.
छी, करेला फिर से?
चश्मा नहीं लगेगा। और जानती हो, हरी सब्जियां खाने से स्किन अच्छी रहेगी और ब्रोकली से इम्यूनिटी। रोज रोज वेजिटेबल्स खाओगी तो हेल्दी रहोगी।
और मेरे बालों के लिए?
हेल्दी बाल बनेंगे हर रोज प्योर रूट्स शैम्पू लगाने से।
रोज?
हम्म।
अपने बालों को रोज दीजिए वीट और सोयाबीन के पोषण से भरा प्योर रूट्स प्रोटीन शैम्पू, जिससे बाल बने मजबूत, सुंदर और घने।
जय माता दी। इस छोटे से अंतराल के बाद एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में जिसका नाम है नौ दिन नवरात्र के, और इससे जुड़ी तमाम जानकारियां दे रहे हैं हमारे इस कार्यक्रम में उपस्थित विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य, वास्तु एक्सपर्ट, नाड़ी वैद्य पंडित सुनील भारद्वाज जी। एक बार फिर से स्वागत करना चाहेंगे गुरुदेव का। गुरुदेव, बहुत बहुत स्वागत है आपका। जय माता दी।
जय माता, जय माता।
गुरुदेव, ब्रेक पर जाने से पहले मैंने जानना चाहा था कि माँ का शुभ रंग कौन सा है, वो आप हमें बताएं।
आज माँ को नारंगी रंग बहुत प्रिय है। नारंगी रंग की बात करते हैं तो आज के दिन का आसन नारंगी हो आपके पास, या नारंगी रंग का रुमाल अपने पास रख लें। माँ को प्रेम में समझ लीजिए आपके पास डूबने का सबसे सरल माध्यम है आज के लिए नारंगी रंग, मिश्री का भोग। आप अपने घर में नारंगी रंग के पुष्प लगाइए, नारंगी रंग के आसन पे बैठ जाइए, बस माँ का चिंतन कीजिए। प्रसाद जैसे हमने बताया, प्रसाद वितरण करें। जो कन्याओं को वितरण करने के लिए जो सामग्री लाएं वो भी आज के दिन नारंगी रंग की लाएं। माँ की प्रेमा भक्ति अगर आपको चाहिए आज के दिन तो समझ लें कि ये रंग माँ को अति प्रिय है।
माँ किस प्रकार की शक्तियाँ देती हैं ये भी आप हमें बताएं गुरुजी।
देखिए, ये तो बहुत सरल है कि माँ लौकिक अलौकिक शक्तियों का आज प्रदान करेंगी आपको, क्योंकि ये शक्तियाँ आपके हर समय आपके जीवन में कल्याणकारी रहेंगी जब तक आप मृत्यु लोक पर हैं।
जी।
और उसके बाद अगर आपने आज के दिन माँ की आराधना करी, जब तक आप इस पृथ्वी लोक पर हैं तब तक तो माँ के भक्त हैं, उसके बाद आप हमेशा मणि लोक के वासी होकर रहेंगे। मगर माँ ने जिसको मारा उसका समझ लो उसका पुनर्जन्म हुआ ही नहीं। ये विशेष बात है। राम ने मारा, कृष्ण ने मारा, उनका जन्म हुआ। भाई रावण का हुआ ना, काल ने भी हुआ, अलग अलग होते रहे, तो तीन बार राक्षस बने, मगर माँ ने जिसको मारा उसका जन्म नहीं हुआ। ये विशेष बात है। माँ की कृपा है कि जिसका उसने कल्याण करा, इस युग में तो पृथ्वी लोक पर वास करेगा और राज करेगा वो, उसके बाद माँ के लोक का वासी होगा।
कहा जाए उसका संहार ही हो गया गुरुजी।
यहाँ पर हम उसको एक शब्द में कह सकते हैं कि वो शक्तियाँ माँ प्रदान कर देती है जो व्यक्ति अपने जीवन काल में अपने लिए आत्मा की संतुष्टि के लिए चाहता है। आत्म तत्व का ज्ञान कराती है माँ। माँ ही तो है जो पहला अक्षर सिखाती है। देवी भागवत में एक कथा है, इससे मिलती है कथा, वो हम आपको छोटी सी बताना चाहेंगे।
जी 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 ज़रूर।
इस आपके प्रश्न से वो कौन सी शक्ति माँ की मिलती है इनकी उपासना करने से।
हम्म।
एक अबोध बालक जिसको कोई ज्ञान नहीं है, जो कुछ नहीं जानता, देवी भागवत में लिखा है कि वो एक दरिया के किनारे बैठा है और वो ऐ ऐ कर रहा है, उसको ज्ञान नहीं है, बोल नहीं सकता। एक बहेली आता है, उसका शिकार उसके सामने से होकर गुजरता है, उस बालक से पूछता है, ओ बालक तूने मेरा शिकार देखा है यहाँ से? वो बच्चा ऐ ऐ करते करते माँ का उसके मुख से वो बीज मंत्र निकल गया, एम कहते हैं ना, ओम एम ह्रीं क्लीं चामुंडा विच। अब जैसे बिजली को जान के छुए या अनजान के छुए, उसका काम है करंट लगाना, वो करंट लगा देगी। वो ऐसी नहीं कहेगी आपका, आप मेरा बिल पे करते हो इसलिए मैं आपको कुछ नहीं कहूँगी। ठीक इसी तरह वो मुख से जो उसके उच्चारण निकला एम, माँ का बीज मंत्र का एक अक्षर निकल गया और महामाई ने समझा इसने मेरे मंत्र का कर लिया जाप। तत्काल उसकी बुद्धि इतनी बुद्धि उतनी परख कर दी कि वो उस व्यक्ति को उस बालक ने उत्तर क्या दिया, वो सुनने वाली बात है। क्या पूछता है मुझसे, जिस आंख ने तेरे शिकार को देखा है वो बोल नहीं सकती।
जिस आंख ने तेरे शिकार को देखा है वो बोल नहीं सकती, और जो बोल सकता है उसकी आंखें नहीं हैं। मुझसे क्या प्रश्न पूछता है? ये है माँ के मंत्र का चमत्कार। वो शक्तियां इस प्रकार की प्रदान करती है, अलौकिक शक्तियां आपको देती है, लोक परलोक आपका सुधारती है। ये सोचें कि एक मंत्र करने से, मंत्र का अक्षर करने से, बीज मंत्र मुंह से अनजाने से निकलने से, जिस बालक को ज्ञान नहीं, अबोध नहीं, उसको इतना बड़ा विद्वान बना दिया। प्रश्न का उत्तर, और उत्तर में ही सब कुछ छुपा है ब्रह्मांड। ये है वो ज्ञान। इसलिए भगवान कृष्ण ने भी कहा है मुझे ज्ञानी सबसे ज़्यादा प्रिय है। योग साधना करते करते, क्योंकि आप उस चरम सीमा से पहुंच जाते हैं, अनहद पहुंचते हैं आप कुष्मांडा तक, तो आपकी नांद खुलने वाली होती है, आपके चक्र खुलने जा रहे होते हैं, चक्र जागृत होते हैं, आपकी कुंडलिनी की तैयारी हो चुकी होती है। एड़ा और पिंगला और एक सुषुम्ना नाड़ी जो हमारे कही गई है आयुर्वेद में, बाकी विज्ञान में तो नहीं कही गई, इसका जिक्र नहीं है, मगर आयुर्वेद में पूर्णतः इसका जिक्र है। वो आप अनाहत तक आ चुके होते हैं, आपका दिल, आपका हृदय बहुत कोमल हो चुका होता है। ये है वो शक्तियां जो आपने पूछी जो मिलती हैं माँ की कृपा से।
हम्म।
ये ऐसे नहीं मिलती, आपको उपासना करनी पड़ती है, आपको निरंतर अपने आराध्य को भजना होता है। और जब मंथन करते करते आप यहाँ तक पहुँच जाते हैं तो आप माँ के मणिलोक के वासी बनते हैं। तब आपको वो पद मिलता है। और मणिलोक का चिंतन करने वाले के पास कभी गरीबी नहीं देखी हमने, हमने नहीं देखी गरीबी अपने जीवन काल में। मणिलोक का चिंतन करता नहीं है कोई, बस एक यही बात है, वहां तक पहुंचता नहीं है।
हम्म।
ये ध्यान की अवस्था ही आपको उस लोक में ले जाती है। हम आपको चलते प्रोग्राम के अंतिम दिन जब सहस्त्र खुलेगा तो एक बार मणिलोक का चिंतन भी कराएंगे।
जी, हम भी चाहेंगे कि आप हमें वो चिंतन कराना सिखाएं कि किस प्रकार व्यक्ति चिंतन द्वारा माँ का दर्शन कर सकता है। गुरुदेव, आज के इस कार्यक्रम से जुड़ा महा उपाय क्या है वो भी आप हमें बताएं।
जब कुष्मांडा माँ का जिक्र होता है तो गोल, ये संरचना पृथ्वी की गोल है। अब पृथ्वी की संरचना गोल है, एक बार हम ऐसे जैसे इस मुट्ठी को गोल कर लेते हैं, इसको हम हिमालय पर्वत मान लें, तो यहाँ पे हम जो गहराई है उसको हम समझ लें यहाँ पानी चिपका हुआ है, वही ऐसे ही तो है
जी।
ये ग्रेविटी पावर है, वो शक्ति है जिसके कारण हाँ पानी भी इस पे आके चिपक गया है और ऐसे मुट्ठी हमारी गोल है। इस ये पृथ्वी ये है गोल। अब जहां जहां गड्ढे हैं वहां पानी चिपक गया जाके। वो पानी इसलिए चिपका हुआ है क्योंकि वो ग्रेविटी पावर ने अपनी तरफ खींचा हुआ है, नहीं तो बह सकता है इधर उधर। मूल तो यही है ना।
वो शक्ति है। ये गोल माँ को पसंद है। इस पर उसने प्राणी मात्र के लिए ऑक्सीजन दी, प्रकृति दी, नेचर दिया, पंच तत्व दिए, पंच महाभूत दिए, और फिर हमारे अंदर पांच ज्ञानेंद्रियां डाली, फिर कर्मेंद्रियां डाली, और फिर एक बना दिया मन। और मन लगाना है इसकी संरचना के अधिष्ठा आदि महामाई के अंदर। तो आज के दिन गोल चीजों का प्रसाद वितरण करना होगा। और नवरात्रे चल रहे हैं, बढ़ती कैसे है? वो कमल गट्टे के बीज जब उसको भूसता है, पकाते हैं ना जब उसे, जो बड़े हो जाते हैं, किस लिए? बड़े और भी होते हैं। चावल जब आप भूनते हैं तो वो फुल्लियाँ बन जाती हैं, जिसको खील भी बोलते हैं।
जी।
उसको लामा फेरे में भी इस्तेमाल किया जाता है। और दिवाली के दिन उसका इस्तेमाल तो प्रमुख है, क्योंकि वो इसलिए संकेत देती है आपकी कीर्ति बढ़ती है, यश बढ़ता है, सम्मान बढ़ता है। ऐसे ही मखाने, मखाने कैसे बनते हैं आप जानते हैं, बड़े हो जाते हैं। मखानों की माला, चाशनी में पाके हुए मखाने, मिश्री में पाके हुए मखाने, मिश्री का भोग है ना, तो मिश्री से गोल पाके हुए मखाने आज प्रसाद स्वरूप वितरण करो। और माता के श्रृंगार का सामान नौ कन्याओं को प्रसाद स्वरूप चाशनी में पाके हुए मखाने भोग दे दो, आपकी मनोकामना अवश्य पूर्ण होगी। एक कद्दू घर में ला के रखो, इसको नवमी के दिन प्रसाद स्वरूप वितरण करना, भोग बनाना। देखो महामाई की कृपा आपको कैसे नहीं मिलती। माँ रूठी भी है ना, मान जाएगी। आप गरीबी से जूझ रहे हैं, नौकरी नहीं मिल रही, आप कारोबार बहुत अच्छा करते हैं, मेहनत बहुत ज़्यादा करते हैं, फल नहीं मिल रहा, करके तो देखो, एक बार कर लो, देखो कैसे कृपा आएगी।
बहुत सुंदर गुरुजी, आज भी आपकी तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता दी।
जय माता दी।
आज के हमारे इस खास कार्यक्रम में आप हमें दें इजाज़त। कल हम फिर हाजिर होंगे माँ के पंचम स्वरूप के साथ। तब तक के लिए जय माता दी।